नमश्कार दोस्तों, मैं हूं रशब xlsuperstar.org से मेरा एक ही लक्षे है आपको xl superstar बनाना और vba macros में expert और इसलिए मैंने एक online workshop रखा है 2nd October on xl vba macros बहुत लोग मुझसे पूछते हैं, रशब, xl macros क्यों सीखना चाहिए? और मैं उन्हें ये जवाब देता हूँ कि xl macros expert की बहुत demand है इंडस्ट्री में मैं इस online workshop में बताऊंगा ये demand क्यों है? बहुत लोग मुझसे कहते हैं, रशब, vba macros मतलब programming, क्या इसे सीखने में दुविदा है, मुश्किल है? मेरा कहना है कि अगर आप सही ढंक से सीखो, इसमें कोई मुश्किल नहीं है इनफाक्ट अगर आप सही तरीकी से सीखोगे, तो बोर कभी नहीं होगे और यही मैं बताना चाहता हूँ अपने online workshop में मैंने काफी सारे कॉपर्ट्स में ट्रेनिंग ली है, और मैं चाहता हूँ कि आपके साथ ये training experience शेर करूँ इस online workshop में इस online workshop में मैं आपको वो सारे phases बताऊंगा जिसके sequence में आपको VBA macros सीखना चाहिए for example record and running a macro, VBA का workspace कैसा हो, VBA code का structure कैसा हो, वो तीन magic words कौन से हैं जिसके google search करने पर आपको ready-made codes जल से जल मिल सकते हैं VBA macros की use करते समय, object क्या है, properties क्या है, methods और variables क्या है, उसके बाद हम जाएंगे cell and range objects में next, हम loops कैसे बनाते हैं, जिस तरह do while, do until, for next, ये सारे loops कैसे बनाए जाते हैं और आपके repetitive task को कैसे automate कर सकते हैं next, events और button जिससे macros trigger किया जा सके, वो कैसे इस्तमाल करते हैं next, जब थोड़ा और advance आप macros में जाओगे, तो forms बनाना भी सिखेंगे और इसकी एहमत मैं आपको online workshop में बताऊँगा next, vlookup, hlookup, if ये सारे system defined function है आप चाहो तो अपने खुद के function बना सकते हो macros के द्वारा और उसे हम कहते हैं user defined functions ऐसे और बहुत सारे दिल्चस्प techniques और concept इसके बार में बताऊँगा online workshop जो होने वाला है 2nd October 2017 को 11 से 12, 90 minutes और ये बहुत ही कीमती होने वाला है आपके career के लिए, आपके Excel टास्क को automate करने के लिए सो भूलेगा नहीं, book your seat today और मैं मिलता हूँ आप से 2nd October को 11 से 12 के बीच में